Hi everyone, good morning, welcome to my new blog. Happy Makar Sankranti. तो ये कल का ब्लॉग है गाइस एंड अभी इस पर सुबह सुबह नहा लिया है और मम्मी जी भी अभी नहा ली हैं और नहाने के बाद इन लोगों को बहुत ठंड लग रही थी तो अभी मम्मी पैर सेंक रही हैं हीटर जला के। और स्पर्श के मुझे अभी करने हैं कॉम, साथ ही साथ उसको अभी मैं सॉक्स, उसका पैर ड्राई हो गया ना तो उसको मैं सॉक्स अभी पहना दे रही हूँ। और फिर उसको स्वेटर वगैरह सब कुछ मैंने कर दिया था। और हॉल तो आपको एकदम ही मैशी लग रहा होगा क्योंकि अभी बहुत सारे काम हैं यहाँ के, सारी चीज़ें अभी, क्योंकि सब लोग उनका अभी ना नहाना धोना हो रहा था और ये अभी नहा रहे थे। मैं बोली ना सबसे लास्ट मैं नहाती हूँ, जो भी काम है वगैरह वो सब कर, कर करके फिनिश करके फिर मैं नहाऊंगी लास्ट लास्ट में। तो बस स्पर्श को सॉक्स वगैरह पहनाने के बाद अभी लेके आई हूँ बेडरूम में, क्योंकि कॉम्ब यहीं पे रहता है, रूम में ही कॉम्ब कर दे रही हूँ। और आज के दिन ऐसा होता है ना भाई, सब लोग सुबह सुबह तो नहा ही लेते हैं, नहा धो के फिर तिल के लड्डू या फिर कोई भी लड्डू लाई जिसको हम लोग बोलते हैं वो सब खाना रहता है। दही चूड़ा खाना रहता है, दही चूड़ा गुड़ ये हमारे साइड खाते हैं, तो वो हमें भी खाना है। कल रात को ही इनसे मैंने दही मंगा लिया था, दही और पोहा मैंने इनसे मंगवा लिया था। साथ में दही थोड़ी सी जमी भी है, लेकिन वो ना अभी उसका कोई भरोसा नहीं है क्योंकि वो अच्छी तरीके से परफेक्ट नहीं जमी है वो दही। बस स्पर्श को थोड़ा सा मैंने मॉइस्चराइज़र उसके फेस पे लगा दिया है और इसका हेयर भी अभी काफ़ी बढ़ गया है, तो कटिंग करवानी है, लेकिन ठंड इतनी ज़्यादा है कि इनको सुबह सुबह टाइम नहीं मिलती है और सुबह के टाइम बहुत रश रहती है, तो इवनिंग टाइम में ठंड ही लगती है, आएगा नहा कटिंग करा के तो फिर नहाना पड़ता है। जस्ट दोनों लोग अभी नहा लिए हैं, हस्बैंड जी भी और स्पर्श भी। और मैं इनको बोली थोड़ा सा आप पूजा कर लो आज, तो बस यही अभी ना पूजा कर रहे हैं। स्पर्श साइड में बैठा हुआ है। और ये यहाँ पे चढ़ाने के लिए भी ना वो क्या बोलते हैं, तिलकुट नहीं, तिलकुट नहीं, जो मुरमुरे वाले होते हैं ना पट्टी, वो वाला ये लेके आए हुए थे पूजा के लिए।
और ये दोनों लोग अभी पूजा कर लिए थे, मैं भी अभी नहा धो के आ गई हूँ और मैं भी थोड़ी देर के लिए भगवान को याद कर लेती हूँ, क्योंकि पूरे दिन, पूरी रात में से हम तो कुछ पाँच मिनट तो एटलीस्ट हम भगवान जी को याद करने के लिए निकाल ही सकते हैं। तो बस ज़्यादा देर में नहीं लगाती हूँ पूजा करने में, सर्दियों में बहुत ही कम टाइम में जितना लगता है ना उतना मैं कर लेती हूँ। और बस अभी तिलक वगैरह लगवा दूँगी मैं भगवान जी लोग को, जो प्रसाद है वो भी मैं चढ़ा दूँगी, आरती कर लूँगी, बस इतना ही रहता है। और साइड में मम्मी जी की दवाइयाँ रखी हुई यहाँ पे आप देख सकते हैं, रिवाइटल है, पता नहीं क्या क्या कौन सी दवाई है मम्मी जी की जो चल रही है अभी ना, वहीं वाले सारी दवाइयाँ हैं। और फ़र्स्ट टाइम ऐसा है ना कि मतलब मम्मी जी और मैं फ़र्स्ट टाइम हम लोग का साथ में ये मकर संक्रांति है, कभी भी हम साथ में नहीं रहे हैं, फ़र्स्ट टाइम ही है मेरा शादी के बाद मम्मी जी के साथ रहना। देन किचन में आ चुकी हूँ, ये मूंगफली वगैरह लेके आए हुए थे, साथ में ये दही था, इसमें से दही का जामन कुछ डाला गया था, बाकी जो था उसको मैं बाउल में निकाल लेती हूँ। क्योंकि अभी थोड़ा थोड़ा ना पहले मैं सोची कि दही चूड़ा ही खाएंगे, लेकिन मुझे ऐसा लगे मम्मी जी को ठंड ना लग जाए, तो मुझे थोड़ी सी सोची हूँ कि रोटी भी बना दूँगी, क्योंकि ये अगर हम ज़्यादा क्वांटिटी में खाते हैं तो फिर ठंड लग जाएगी। और ये सब ना तिल के कुछ लेके आए हुए थे, ये ये भी लेके आए हुए थे, ये भी तिल वाला ही है, ये बहुत टेस्टी लगता है। साथ में चार पांच तरीके का ना कुछ कुछ ये लेके आए हुए थे आज के लिए, तो वो सब मैं निकाल रही हूँ। या मूंगफली चिक्की है, चिक्की बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं आप लोग बताना। तो ये सब मैं निकाल ली और साथ में ये गुड़ का पैकेट था, गुड़ का पैकेट भी मैंने अभी निकाल लिया है। और उसके बाद ये लाई बनी हुई थी हमारे घर में, तो लाई को भी एक दो रख देती हूँ मैं प्लेट में। तो बस ये हम लोग सब लोग अभी बैठ के खाएंगे और अभी लाई ना दो तीन दिन बाद और बनेगी भी। साथ में पोहा निकाल दे रही हूँ, इकट्ठे निकाल दे रही हूँ, इसको वॉश कर दूँगी मैं। और वॉश करने के बाद ना फिर ये देखिए, ये है हमारा मकर संक्रांति स्पेशल दही चूड़ा लाई, ये सारी चीज़ें। और उसके बाद बस दही चूड़ा नहीं खिल, मम्मी को ठंड लग जाएगी और ऐसे सोची कि चलो रोटी बना देती हूँ, तीन तीन या फिर दो दो रोटी सब लोग खा लेंगे और साथ में दही चूड़ा। तो यहाँ पे मैं आटा निकाली हूँ, ज़्यादा आटा गूँथना नहीं था तो फटाफट से मैं गूँथ के और बना के बस सबको दे दूँगी, प्लेट लगा दूँगी, क्योंकि अभी टाइम हो चुका था, ग्यारह बजने वाले थे और फिर थोड़ा सा लेट भी हो रहा था। उससे पहले हम लोगों ने थोड़ा बहुत लाई वगैरह ये सब था जो हम लोगों ने खा लिया था। आज का स्पेशल आप लोग कैसे मनाते हैं मकर संक्रांति, आप लोग बताना। हम लोग ऐसा रहता है नहाने के बाद थोड़ा सा दान वगैरह करने के लिए छूना रहता है, वो स्पष्ट को मैं दिखाई थी, बाकी हम लोगों ने भी किया था, उतनी सारी वीडियो शूट ही नहीं कर पाई। तो बस आटा फटाफट से मैं अभी लगा देती हूँ और आटा लगाने के बाद मैं बनाऊँगी रोटी। सब्जी सुबह सुबह बन गई है आलू गोभी की, जो सब्जी मम्मी जी ने आज बनाया है। तो सब्जी मम्मी बोली ना कि मैं बना लेती हूँ, क्योंकि सुबह इतना सारा काम था ना, मैं उसमें लग गई थी। और बस यहाँ पे भी फटाफट से अभी बनाती हूँ रोटी, सब्जी गर्म करने के लिए रख दी हूँ साइड में।
और फिर दही, पोहा को भी मैंने वॉश करके रख दिया था और उसके बाद सबके प्लेट लगा दी। सोचे कि ना कि तीन चार रोटी बन जाए, फिर सबको मैं, क्योंकि मैं सर्दियों में ना सबको सोचती हूँ ना रोटी गरम गरम ही खिलाऊँ, क्योंकि ना दो से तीन मिनट भी ठंडा कर दो ना, उसके बाद वो खाने वाला टेस्ट ही नहीं आता, एकदम ठंडा और खाया भी नहीं जाता है। तो ये देखिए, ये है मेरी थाली, बाकी सारे लोगों ने खा लिया है, सब्जी है, रोटी है, पोहा, दही, गुड़, ये सारी चीज़ें हैं, साथ में इस साइड में स्पून रखी हूँ। तो सब लोग पहले खा लिए थे, लास्ट लास्ट मेरा था, मुझे खाते खाते तो बारह बज गए थे। एंड यहाँ पे बस पतंग ये ख़रीद के लेके आए हैं स्पर्श के लिए। तो ये मैं ना पहले जब छोटी थी तो बहुत उड़ाती थी और बहुत ज़्यादा उड़ाती थी मैं, मतलब मैं बता ही नहीं सकती हूँ कितना उड़ाती थी। ये मैं भूल भी गई हूँ कि इसके जो नट होते हैं ना वो कैसे लगाना है। तो एक मैं ना वीडियोस देखी यूट्यूब पे, उसके बाद फिर मैं इसको कर रही हूँ, लेकिन मुझसे नहीं हुआ। फिर उसके बाद में ना ये हस्बैंड जी मेरे इसको बांधे और बस फाइनली हम लोग छत पे आ गए। हम मम्मी आज फर्स्ट टाइम ही छत पे आई है। मम्मी को वैसे ना मैं बोलती ही नहीं हूँ कि मम्मी छत पे चलिए, क्योंकि उनके पैरों में दर्द रहता है, सीढ़ियाँ चढ़ने में भी प्रॉब्लम होती है, तो इसीलिए मैं मना कर, मतलब मना नहीं, मैं कभी बोली ही नहीं मम्मी से कि छत पे चलिए। लेकिन आज हम सब आए ना तो बोले कि चले मम्मी आप थोड़ा सा छत पे आज घूम लीजिए, तो वो भी आई हुई थी। और साथ में पतंग ना हवा ही नहीं था, उड़ा था थोड़ा बहुत उड़ा था, लेकिन ज़्यादा थोड़ी देर के लिए उड़ा था फिर गिर जा रहा था, किसी का पतंग नहीं उड़ा था आज। तो जो पहले से उड़ा रखे थे लोग ना, उन्हीं लोगों का पतंग आज उड़ा हुआ था। बहुत हम लोगों ने कोशिश करी, उड़ा था लेकिन बीच में बार बार गिर जा रहा था। तो बस यहाँ पे स्पर्श भी है और स्पर्श के लिए तो एकदम ही मतलब ये सारी चीज़ों में ना वो इंटरेस्ट नहीं लेता है, लेकिन उसी के लिए हम लोग ये सारा कुछ करते हैं। एंड यहाँ पे मम्मी जी बैठी हुई हैं साइड में, ऊपर फोल्डिंग लगा रखा था कोई, तो उसी पे मैं बोली कि बैठ जाइए थोड़ी देर के लिए, उसके बाद हम लोग नीचे चलते हैं। तो यहाँ पे ना ये फ्रूट्स धूप में रखा हुआ है, तो ऑरेंज, एप्पल, गुआवा है, अनार है। तो मेरा तो मन बिल्कुल नहीं था आज खाने का, क्योंकि ठंडी बहुत ज़्यादा थी। तो ये बोले कि नहीं मुझे खाना है, तो ये रख के गए यहाँ पे कि कट कर दो मैं खाऊंगा। तो यहाँ पे ये अभी मम्मी जी को भी बुला रहे थे थोड़ा सा ना कि आप भी आ जाओ खाने के लिए, तो मम्मी ने मना कर दिया, बोली नहीं बहुत ठंडा है मैं नहीं खाऊंगी। लेकिन पता है सर्दियों में मुझे ठंड लग जाती है और इनके बोलने पे ना मैं खा ली ये सारा। और उसके बाद तो पता है आज मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है। तो ये काला नमक का जो डब्बा था वो भी लेके आए हुए हैं अभी रूम में, बेड पे ही साइड में रखे हुए हैं। और इतनी ठंडी थी कि हॉल में बैठने का तो मन ही नहीं कर रहा था। मम्मी जी भी ब्लैंकेट ओढ़ के सो गई थी और स्पर्श इधर साइड में बैठा हुआ था। तो यहाँ पे अमरूद को इन्होंने कट किया था पहले से ही, एक खा चुके हैं, दूसरा वाला ये बोले कि तुम भी खा लो। मुझे फ्रूट्स में ना अमरूद बहुत ज़्यादा पसंद है, साथ में ऑरेंज और एप्पल इतना सारा, इतना तो खाएंगे नहीं। तो ये सब खाए ना बाद में मुझे, मैं अनार बोले अनार खा लो, मैं बोली नहीं अगर आप छील के दोगे उसको, उसके बीज निकाल के तो मैं खा लूँगी। तो इन्होंने अनार के ना बीज निकाल के मुझे दिए कि चलो तुम खा लो, अब तो खा लो। तो फिर मैं अनार बाद में खाई। और स्पर्श को बोला जाता है ना तो स्पर्श आता नहीं है यहाँ पे, उसको क्या पता है एप्पल इतना ज़्यादा खाता था, लेकिन अभी एकदम ही वो पता नहीं क्या हो गया है, एप्पल खाने का नाम ही नहीं लेता। उसको देख के उसको अपना सर छुपा लेता है, मुँह छुपा लेता है, आइज़ बंद कर लेता है, बस ऑरेंज खाता है, उसके अलावा उसको कोई भी फ्रूट्स अभी नहीं खाने हैं।
गाइस उसके बाद मैं अभी आ गई हूँ पालक पकौड़े बनाने के लिए। दाल को मैंने सुबह में ही ना भिगो के रख दी थी और उसको अभी ग्राइंड कर ली हूँ। साथ में पालक के पत्ते को कट करके वॉश करके कट कर ली हूँ। उसमें दाल डाल दी हूँ, चने का दाल। थोड़ा सा बेसन मुझे ऐड करना है। साथ में इसमें बहुत सारा प्याज डाल दूँगी। प्याज मैंने इसमें कम से कम ना चार प्याज इसमें डाली हूँ और डालने के बाद छोटे छोटे टुकड़ों में मैं इसको कट कर ले रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है गाइस। पकौड़े में तो पालक पकौड़ा बना के खाओ, इतना ज़्यादा यम्मी लगता है। देन मैं आयरन की कढ़ाई रख दी, उसमें ऑयल डाल दी और इसमें सारे मसाले डाल दी। मसालों में मैंने धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और साबुत जीरा डाली हूँ, साबुत धनिया डाली हूँ, साथ में नमक, लास्ट लास्ट में मैं नमक डाल रही हूँ। इसके अलावा कुछ भी नहीं डालना है और थोड़ा सा बेसन बाइंडिंग के लिए ना आपको डालना पड़ेगा, नहीं तो फिर ये फ्राई नहीं हो पाता है। तो छोटे छोटे बॉल्स बना के मैं इसको डीप फ्राई कर ले रही हूँ और एक साइड से पूरी अच्छी तरीके से हो जाएगा तभी इसको पलटना होता है, नहीं तो फिर ये टूटने के चांसेस होते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको पलट लिया है और वो फ्राई हो रहा है। एक बैच मैंने निकाल लिया फ्राई करके और दूसरा बैच मैं फटाफट से डाल रही हूँ। वीडियो तो बहुत लंबी थी बट कट करना पड़ा क्योंकि मैं चाहती हूँ कि 10 से 12 मिनट की ही वीडियो डालूँ।
कैसा लग रहा है आपको? कैसा लग रहा है स्पर्श? इनको तो बहुत अच्छा लग रहा है।
गाइस अभी हो गया है रात का टाइम और मैंने चावल को भिगो के उसको छान के रख ली हूँ। आलू और यहाँ पे मटर, पनीर, गाजर, गोभी सारा कुछ मैंने कट कर लिया है क्योंकि इस टाइम पे तो खिचड़ी या फिर कुछ इस टाइप का ही मिक्स बनता है। तो हमारे घर में तो खिचड़ी बनती है, दोपहर के टाइम में पकौड़े बनते हैं, तो वो सब मैंने बनाया था। सुबह के टाइम दही चूड़ा रोटी एक्स्ट्रा हम बनाते थे क्योंकि वो ना ज़्यादा हम नहीं खा पाते, मम्मी जी को पैरों में दर्द हो जाता और ज़्यादा ठंडा भी था। तो बस यहाँ पे पकौड़े मैं आज तक नहीं बनाई थी, इस पर फर्स्ट टाइम ही मैं बनाई हूँ। मुझे मालूम ही नहीं था कि हमारे घर में मकरसक्रांति के दिन पकौड़े बनते हैं, तो मम्मी ने बताया कि नहीं बनता है, अब आगे से बनाना। तो ये बस रात का टाइम हो गया था, मैं यही अभी खाना बना रही हूँ और साथ में थोड़े से पकौड़े के पेस्ट बचे हुए थे, तो उस टाइम तो पालक के बने थे और थोड़े से ना बैंगन के बने थे, आलू के नहीं बने थे। तो इस टाइम पे मैं बना लूँगी पकौड़े थोड़े से। साथ में यहाँ पे गाजर को मैं कर रही हूँ कद्दूकस और इसमें डालने के लिए, क्योंकि इससे ना इसका कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, क्योंकि मटर ये सारी चीज़ें रहती है ना तो कलर। यहाँ पे मम्मी को लेके आई थी चावल दिखाने के लिए, मम्मी इतना सारा चावल मैंने वॉश किया तो कहीं ये ज़्यादा तो नहीं हो जाएगा। तो मम्मी बोली कि थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, अगर रखना है ना तो साइड में इसको रख दो निकाल के। तो मैंने इसको रख दिया। बाकी बस अभी इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करूँगी, ज़्यादा ही लंबा ब्लॉग हो रहा था। तो आप लोगों को ब्लॉग कैसा लगा आप लोग बताना, और अगर चैनल पे नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
फर्स्ट टाइम ही
सास बहू का एक साथ ही मकरसक्रांति का त्यौहार मनाए हैं। तो गाइस चलिए इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.